Hello friends, welcome to study to learn. आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं मौर्योत्तर काल को। इससे पहले हमने मौर्य काल को डिस्कस किया हुआ है पिछली वीडियो में, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो उसको चेक कर सकते हैं, इससे पढ़ने में आसानी होगी। वन बाय वन पता चलेगा कि कौन कौन से शासन हुए थे, किस किस वंश के शासन हुए थे भारत में। तो देखिए, इससे पहले हमने पढ़ा था मौर्य शासन। तो मौर्य शासन के बाद जो भारत में नेक्स्ट जो आता है वो आता है मौर्योत्तर काल का, जिसका समय था एक सौ पिचासी ईस्वी पूर्व से तीन सौ उन्नीस ईस्वी तक का। तो देखिए, मौर्योत्तर काल में जो सबसे पहला जो वंश होगा वो आएगा शुंग वंश, ठीक है। तो शुंग वंश, इसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें ये बनेगा कि मगध में शुंग वंश की स्थापना किसने की थी, ठीक है। तो पुष्यमित्र शुंग ने की थी, पुष्यमित्र शुंग ने की थी शुंग की स्थापना, शुंग वंश की स्थापना मगध में, ठीक है। इससे पहले तो आपको पता है कि मौर्य वंश का शासन था मगध पर, जिसका अंतिम राजा कौन था, मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था या अंतिम शासक कौन था, बृहद्रथ था, ठीक है। तो वहीं से आगे फिर जो है मगध पर स्थापना किसकी हुई थी, पुष्यमित्र शुंग ने मगध पर शुंग वंश की स्थापना की थी, जिसने कि बृहद्रथ की हत्या की थी, जो मौर्य वंश का शासक था। तो शुंग वंश की स्थापना की थी पुष्यमित्र शुंग ने। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, पुष्यमित्र शुंग जो था वो किस जाति का था, तो वो ब्राह्मण जाति का था, ठीक है। इसको ब्राह्मण काल भी कहा जाता है क्योंकि शुंग वंश, इसमें कण्व वंश जो आते हैं। तो देखिए, पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण वंश का था और शुंग शासकों ने अपनी जो राजधानी थी वो कहाँ स्थापित की थी, ठीक है। तो उन्होंने विदिशा में अपनी राजधानी को बनाया था, जो कि अभी मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो विदिशा में स्थापित की थी राजधानी अपनी। फिर अगला क्वेश्चन इसमें होगा कि इंडो यूनानी शासक मिनाडर मिनाडर को किस शुंग शासक ने पराजित किया था, ठीक है। तो जो इंडो यूनानी शासक था या हिंदू यूनानी शासक भी इसको कहते हैं, तो जो मिनाडर था हिंदू यूनानी शासक का, इंडो यूनानी शासक था जो मिनाडर, तो शुंग वंश का कौन सा शासक था जिसने इसको पराजित किया था, तो वो पुष्यमित्र शुंग ही था जिसने कि मिनाडर को पराजित किया था। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भरहुत स्तूप का निर्माण किसने कराया, ठीक है। मध्य प्रदेश का भरहुत स्तूप जो है वो पुष्यमित्र शुंग ने ही करवाया था। फिर आगे देखिए, पुष्यमित्र शुंग ने कितनी बार अश्वमेध यज्ञ करवाए थे, तो दो बार करवाए थे अपने शासनकाल में। फिर हम पुष्यमित्र शुंग के लिए किसने अश्वमेध यज्ञ करवाए, ठीक है, तो किसके द्वारा करवाए गए थे, पतंजलि के द्वारा, ठीक है, पतंजलि के द्वारा करवाए गए थे पुष्यमित्र शुंग के लिए अश्वमेध यज्ञ। फिर नेक्स्ट इसमें शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था, तो देवभूति था, ठीक है। शुंग वंश यहाँ पर आ, समाप्त होता है। फिर इसके बाद जो वंश आया वो कण्व वंश की अब बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए, देवभूति की हत्या जो थी, जो कि शुंग वंश का अंतिम शासक था, तो देवभूति की हत्या किसने की थी, कब की थी, तो ये पिचहत्तरवें ईस्वी पूर्व में वासुदेव ने की थी, ठीक है।
वासुदेव जो था वो किस वंश का था, किस वंश से संबंधित था? वो कर्ण वंश से संबंधित था। और कर्ण वंश का अंतिम राजा कौन था? ये सुशर्मा था, ठीक है। तो कर्ण वंश का जो शासन था वो तैंतालीस वर्षों तक रहा था भारत में, 43 सालों तक, ठीक है, 43 वर्षों तक रहा था, 43 वर्षों तक रहा था। इसमें चार शासक हुए थे अलग अलग कर्ण वंश के, और इसमें अंतिम जो शासक था वो सुशर्मा था। और जो सुशर्मा की हत्या थी वो किसने की थी और कब की थी? तो ये 60वीं ईस्वी पूर्व में सिमुक ने की थी, ठीक है। अब यहीं से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे। सिमुक जो कि सातवाहन वंश का आ, से संबंध रखता था, ठीक है। फिर नेक्स्ट कौन आएगा? सातवाहन शासक आएगा। तो सिमुक जो था जिसने की किसकी हत्या की थी? सुशर्मा की हत्या की थी, जो कर्ण वंश का अंतिम शासक था। तो यह संबंध रखता था सातवाहन शासक से, सातवाहन वंश से, ठीक है। फिर सातवाहन शासकों ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की? तो ये प्रतिष्ठान में, जो कि आंध्र प्रदेश के औरंगाबाद जिले में अभी है, ठीक है, प्रतिष्ठान में राजधानी स्थापित की थी सातवाहन शासकों ने। फिर सातवाहन शासकों ने किन धातुओं की मुद्रा का प्रचलन किया था? तो इन्होंने चांदी, तांबा, सीसा, पोटिन और कांसा, ठीक है, इन जो मुद्राओं मतलब इन धातुओं की मुद्राओं का प्रचलन किया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा इसमें कि सातवाहनों के समय में सर्वाधिक मुद्रा किस धातु की बनी? तो सीसा से बनाई जाती थी सबसे अधिक मुद्राएं। फिर आएगा इसमें ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा का आरंभ किस शासकों ने किया था? तो ये सातवाहन शासकों ने किया था, ठीक है, कि ब्राह्मणों को भूमि को दान किया जाए। फिर है इसमें नेक्स्ट, सातवाहनों की भाषा एवं लिपि कौन सी थी? तो सातवाहन शासकों की जो भाषा थी वो भाषा क्या थी? प्राकृत एवं लिपि क्या थी? ब्राह्मी थी, ठीक है। भाषा प्राकृत थी और लिपि ब्राह्मी थी। बोलते वो प्राकृत भाषा में थे और अपने जो लेख अभिलेख होते थे वो ब्राह्मी भाषा में लिखते थे। फिर सातवाहनों का समाज कैसा था? तो मातृसत्तात्मक शासन वो समाज था सातवाहनों का। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन अब ये है कि कार्ले का चैत्य, अजंता एवं एलोरा की गुफाओं का निर्माण एवं अमरावती कला का विकास किन शासकों ने किया? तो ये सातवाहन शासकों ने किया था। फिर अगला इसमें क्वेश्चन बनेगा कि सातकर्णी एवं अन्य सभी सातवाहन शासक क्या कहलाते थे? तो ये दक्षिणापथ के स्वामी कहलाते थे। अब इसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे यवन शासक की। तो देखिए भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी जो आक्रमणकारी हुए तो उनका क्रम क्या था, ठीक है, क्रम पूछा है कि क्रम क्या था, तो ये है हिंदू, यूनानी, शक, पल्लव, कुषाण, ठीक है। तो इस तरह से जो भारत में शासन हुआ था, हिंद, यूनानी, फिर उसके बाद शक आए, फिर पल्लव आए, फिर कुषाण आए, ठीक है। तो इस तरीके से शासन रहा था मौर्य काल, मौर्योत्तर काल का।
अब इसमें अगला क्वेश्चन है, सेल्यूकस द्वारा स्थापित पश्चिमी तथा मध्य एशिया के विशाल साम्राज्य को किसने अक्षुण्ण बनाए रखा? तो ये यवन शासक एंटीओकस प्रथम ने बनाए रखा था। फिर है बैक्ट्रिया के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो ये डियोडोरस प्रथम ने किया था, ठीक है। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो पूछे जाते हैं, तो वही आप इनको नोट भी करते रहिए किस तरह से, ठीक है। अब अगला है इसमें, भारत का सबसे पहले किसने आक्रमण किया था? भारत पर सबसे पहले किसने आक्रमण किया था? तो यवन शासक जो था बैक्टीरिया के शासक, ठीक है, बैक्टीरिया के शासक डेमोट्रियस, ठीक है, जो कि यवन एक शासक था। फिर डेमेट्रियस ने भारत पर कब आक्रमण किया था? एक सौ नब्बे ईस्वी पूर्व में किया था। फिर आएगा इसमें डेमेट्रियस ने भारत पर आक्रमण कर किन स्थानों पर अधिकार लिया? तो वो अफगानिस्तान में, पंजाब, सिंध के बड़े भाग पर, ठीक है, जो कि डेमेट्रियस ने अपने अधिकार में क्षेत्र में इसको ले लिया था, आक्रमण करके इसको जीत लिया था। फिर डेमेट्रियस ने अपनी राजधानी किसे बनाया? तो डेमेट्रियस ने साकाल को बनाया था, ठीक है, जो कि हिंद यूनानी या बैक्टीरिया यूनानी के नाम से भी इस स्थान को जाना जाता है। साकाल एक स्थान है, वहाँ पर राजधानी बनाई गई थी डेमेट्रियस के द्वारा। फिर आएगा इसमें हिंद यूनानी शासकों में सबसे अधिक विख्यात कौन है, ठीक है, तो जो हिंद यूनानी शासक हुआ तो उसमें सबसे विख्यात जो शासक था वो मिनाडर था, जिसका समय था एक सौ पैंसठ से एक सौ पैंतालीस ईस्वी पूर्व तक का, ठीक है, जिसको कि मिलिंद भी कहते हैं, मिलिंद कहा जाता है मिनाडर को, ठीक है। फिर है मिनाडर की राजधानी साकाल किसका प्रमुख केंद्र था? तो जो साकाल स्थान था, राजधानी थी मिनाडर की या हिंद यूनानियों की, तो वो शिक्षा का सबसे प्रमुख केंद्र था। अब है इसमें आगे, मिनाडर किस धर्म का अनुयायी था? तो मिनाडर बौद्ध धर्म का अनुयायी था, बौद्ध धर्म को मानने वाला था। और मिनाडर ने किस बौद्ध भिक्षु से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी? तो ये नागार्जुन या नागसेन भी जिसको कहते हैं, ठीक है, नागार्जुन उनके गुरु थे जिनसे उन्होंने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी मिनाडर ने, ठीक है, जो कि हिंदू यूनानी शासक था। फिर है मिनाडर के प्रथम सॉरी मिनाडर के प्रश्न एवं नागसेन द्वारा दिए गए जो उत्तर हैं, ठीक है, जो मिनाडर ने प्रश्न पूछे और उसमें नागसेन के द्वारा जो उत्तर दिए गए, तो उसका जो संग्रहित भाग है उसको क्या कहते हैं या किस में है ये मिनाडर के प्रश्न और नागसेन के द्वारा दिए गए उत्तर? तो ये मिलिंद पन्हों में है, ठीक है, मिलिंद पन्हो यानी कि मिनाडर के नाम पर ही इस इस कह सकते हैं ग्रंथ का नाम रखा गया, मिलिंद पन्हों में है इनका पूरा विवरण। फिर अब भारत में सबसे पहले किसने सोने के सिक्के जारी किए? ठीक है, कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन कि भारत में सबसे पहले किसने सोने के सिक्के जारी किए, तो ये हिंद यूनानियों ने किए थे। फिर आएगा इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंद यूनानी शासक द्वारा भारत के पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत में चलाई गई यूनान की प्राचीन कला कौन सी थी? तो उस कला को कहते हैं हेलेनिस्टिक आर्ट, ठीक है। तो हिंद यूनानी शासकों द्वारा पश्चिमोत्तर सीमा में चलाई गई जो यूनान की प्राचीन कला थी उसको हेलेनिस्टिक आर्ट कहते हैं।
फिर है इसमें भारत में हेलेनिस्टिक आर्ट का उत्तम उदाहरण क्या है? तो गांधार कला है, ठीक है। इसका पिक्चर मिलेगा तो इसको ऐड कर दूंगी मैं, तो आप समझ जाइएगा कि गांधार कला किसे कहते हैं, ठीक है। तो हेलेनिस्टिक आर्ट का जो भारत में उदाहरण है वो गांधार कला है। फिर है चार धातुओं, सोना, चांदी, तांबा और सीसा, ठीक है, ये चार धातुएं हैं, इनके सम्मिश्रण से बनने वाले सिक्कों को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कार्षापण, ठीक है, कार्षापण कहा जाता है, जो कि इन चार धातुओं से बनता है, सोना, चांदी, तांबा और सीसा से। फिर अगला क्वेश्चन इसमें बनेगा कि किस स्थान को Periplus of the Erythraean Sea नामक पुस्तक को में पोडुके के नाम से, मतलब पोडुको कहा गया है, ठीक है। कौन सा वो स्थान है जो कि एक पुस्तक है पेरिप्लस ऑफ the Erythraean, ठीक है, उस वहाँ पर उस स्थान को पोडुको कहा गया है, तो वो है अरिकामेडु, जिसको पोडुके कहा गया है इस पुस्तक में। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट जो शासनकाल की बात करेंगे वो शक शासक की करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर शक शासक नई नई शासन का कह सकते हैं, यहाँ पर भारत में आगमन हुआ था। तो देखिए यूनानियों के बाद भारत में कौन आए, तो ये यहाँ पर शक आए थे, ठीक है। और इनकी संख्या की बात करें, शकों की संख्या कितनी थी, तो पाँच थी, पांच लोग आए थे। और जो शक थे वो मूलतः कहाँ के थे, निवासी कहाँ के थे, ये मध्य एशिया के निवासी थे जो भारत में आए थे। और शक जो थे वो किसकी खोज में भारत आए थे, ठीक है, तो वो चारागाह की खोज में भारत आए थे। फिर इसमें उज्जैन के स्थानीय राजा ने शकों को कब पराजित किया, तो इस जो उज्जैन में पहले से ही भारत के जो राजा थे उन्होंने शकों को पराजित किया था अट्ठावनवें ईस्वी पूर्व में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, शकों को पराजित करने वाले राजा ने किसकी उपाधि धारण की, तो शकों को पराजित करने वाला जो राजा था उसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें शकों पर विजय के उपलक्ष्य में अट्ठावनवें ईस्वी पूर्व में कौन सा संवत प्रारंभ हुआ, ठीक है। जब शकों पर विजय प्राप्त कर दी थी विक्रमादित्य के द्वारा, तो उनके विजय पर यानी कि उस जीत को उपलक्ष्य में कौन सा संवत प्रारंभ किया गया, तो विक्रम संवत यहाँ से प्रारंभ किया गया। शक पर जब विजय प्राप्त की थी, जो शक शासक थे उन पर विजय प्राप्त कर ली गई थी तब, ठीक है। भारतीय इतिहास में कितने विक्रमादित्य हुए, तो भारत के इतिहास में कुल चौदह विक्रमादित्य हुए, ठीक है। देखिए कौन सा शासक सबसे अधिक विख्यात विक्रमादित्य था, तो भारत का सबसे जो प्रख्यात या विख्यात जो विक्रमादित्य था वो गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय था, जो कि गुप्त काल से संबंधित रख, संबंध रखता था, ठीक है, या संबंधित था, जिसको आगे हम डिटेल में जानेंगे गुप्त साम्राज्य को। तो देखिए गुप्त सम्राट जो था चंद्रगुप्त द्वितीय, जो सबसे विख्यात विक्रमादित्य था भारत में। फिर शकों का सबसे प्रतापी शासक कौन था, तो शक शासन जो हुआ था भारत में, वहाँ से जो शासक सबसे प्रतापी था वो रुद्रदामन प्रथम था, जिसका समय था एक सौ तीस से एक सौ पचास ईस्वी तक का, ठीक है।
फिर अगला क्वेश्चन इसमें बनेगा, रुद्रदामन प्रथम ने कठियावाड़ की किस झील का जीर्णोद्धार किया था? तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है। अर्धशुष्क सुदर्शन झील, ठीक है। तो रुद्रदामन प्रथम ने कठियावाड़ की जो झील थी, पुरानी झील थी जिसको जीर्णोद्धार किया था दोबारा से, उसको बहुत मतलब अच्छा सा उसको डेवलप किया था, तो अर्धशुष्क सुदर्शन झील थी। फिर इसमें नेक्स्ट, शकों के सभी अभिलेख किस भाषा में रचित थे? तो प्राकृत भाषा में लिखे थे शकों ने अपने जो अभिलेख थे। फिर आएगा इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में शक राजा अपने को क्या कहते थे? तो अपने को स्वयं को मतलब अपने लिए वो क्षत्रप शब्द का यूज़ करते थे जो शक शासक थे भारत में। फिर सर्वप्रथम भारत में विशुद्ध संस्कृत भाषा में लंबा अभिलेख किस राजा के द्वारा जारी किया गया? ठीक है, ध्यान रखने की विशुद्ध संस्कृत भाषा में जो सबसे लंबा अभिलेख था वह भारत में सर्वप्रथम किसने के द्वारा जारी किया गया था? तो वो शक सम्राट था या शक शासक था राजा रुद्रदामन के द्वारा, जो कि सबसे शक्तिशाली शासक भी रहा, शक शासक रहा था। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें है त्रातार या मुक्तिदाता। ठीक है, त्रातार का अर्थ होता है मुक्तिदाता, तो इसकी उपाधि किस वंश के शासकों ने धारण की थी? तो ये शक शासकों ने ही त्रातार या मुक्तिदाता की उपाधि धारण की थी। अब यहाँ से शक शासन खत्म होता है, फिर नेक्स्ट जो शासन होता है भारत में वो कुषाण शासकों का होता है। ठीक है, अब देखिए भारत में पल्लव के बाद कौन आए? तो यहाँ पर कुषाण शासक आए। ठीक ठीक है, अब अगला इसमें देखिए क्वेश्चन, कुषाण का जो संबंध था वो किससे था? वो चीन की यू जी जनजाति का था। ठीक है, कुषाणों का संबंध किससे था? चीन की यू जी जनजाति था, जनजाति से था, यानी कि एक उनको माना जाता था कि वो चीन की जो यूची जनजाति है उससे संबंध रखती है या वहाँ से आए हुए वो लोग हैं। ठीक है, अब इसमें अगला क्वेश्चन है, कुषाण किन अन्य नाम से जाने जाते थे? तो यूची एवं तोखरी, यूची एवं तोखरी के नाम से भी जाना जाता था कुषाणों को। फिर कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुजुल कडफिसिस था। ठीक है, जिसने कुषाण वंश की स्थापना की थी, कुजुल कडफिसिस, यानी कि कुषाण से कु से आप ध्यान रख सकते हैं, कुजुल कडफिसिस। अगला क्वेश्चन इसमें बनेगा कुषाण वंश से, कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो कनिष्क था सबसे प्रतापी राजा। और कनिष्क की राजधानी क्या थी या कहाँ थी? तो वो पुरुषपुर या पेशावर में थी। फिर अगला इसमें क्वेश्चन है कि कुषाणों की द्वितीय राजधानी क्या थी? दूसरी राजधानी मथुरा थी कुषाणों की। फिर है कनिष्क ने अठहत्तरवें ईस्वी में कौन सा संवत चलाया? तो शक संवत चलाया था। ठीक है, शक संवत का समय क्या था? अठहत्तरवें अठहत्तरवां ईस्वी। ठीक है, शक संवत यहाँ से शुरू हुआ था। किसने शुरू किया था? कनिष्क ने शुरू किया था। फिर है भारत सरकार द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाला संवत कौन सा है? तो शक संवत को ही इस्तेमाल किया जाता है भारत सरकार के द्वारा। फिर इससे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की चौथी जो बौद्ध संगति है वो किसके शासनकाल में हुई थी? वो चौथी जो बौद्ध संगति थी वो कनिष्क के शासनकाल में हुई थी।
फिर है इसमें नेक्स्ट, कनिष्क बौद्ध धर्म के किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो कनिष्क जो बौद्ध धर्म का जो संप्र-, संप्रदाय था महायान संप्रदाय, ठीक है। कौन कौन संप्रदाय थे? हीनयान और महायान। तो हीन जो महायान संप्रदाय था उसका अनुयायी था कनिष्क, ठीक है। फिर है कनिष्क का राजवैद्य कौन था? तो आयुर्वेद का विख्यात विद्वान चरक, ठीक है, जिस चरक था जो आयुर्वेद का विख्यात विद्वान था, वही कनिष्क का राजवैद्य था। अब देखिए चरक जो पुस्तक थी, मतलब यह चरक संहिता जो पुस्तक थी, या चरक ने कौन सी पुस्तक की रचना की थी, ये क्वेश्चन है। तो चरक संहिता, ठीक है, चरक संहिता किसके द्वारा लिखी गई है? ध्यान रखना है, चरक ने ही लिखी है, जिसके नाम पर इस पुस्तक का नाम चरक संहिता रखा गया। अब है महाविभाषा सूत्र के रचनाकार कौन है? महाविभाषा सूत्र वसुमित्र इसके रचनाकार हैं। फिर अगला क्वेश्चन इसमें बनेगा, बौद्ध धर्म का विश्वकोश किसे कहा जाता है? महाविभाषा सूत्र को कहा जाता है, ठीक है, बौद्ध धर्म का विश्वकोश महाविभाषा सूत्र को कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, वसुमित्र, पार्श्व, नागार्जुन, महाचैत्य और संघरक्ष किसके दरबार के विभूति थे? तो ये सारे कनिष्क के दरबार के विभूति थे या इसके दरबार में कार्य करते थे, कह सकते हैं वसुमित्र, पार्श्व, नागार्जुन, महाचैत्य और संघरक्ष, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनिष्क की मृत्यु कब हुई? तो 102 ईस्वी में कनिष्क की मृत्यु हुई थी। फिर कुषाण वंश का अंतिम शासक कौन था? तो कुषाण वंश का अंतिम शासक वासुदेव था। फिर नेक्स्ट है इसमें गांधार शैली एवं मथुरा शैली का विकास किस शासनकाल में हुआ? तो इसका विकास हुआ था कनिष्क के शासनकाल में, ठीक है। इसको शुरू तो कर लिया गया था यवन शासकों के द्वारा, मतलब यहाँ यहाँ से इसको भारत में लाया गया था, लेकिन इसको और भी विकसित किया गया, इसका विकास किया गया, वो कनिष्क के द्वारा किया गया था, ठीक है। जो गांधार शैली थी और मथुरा शैली थी, ठीक है, इसका जो विकास हुआ वो कनिष्क के द्वारा हुआ। फिर है रेशम मार्ग पर नियंत्रण रखने वाला सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? तो वो कुषाण था। अब अगला क्वेश्चन इससे संबंधित है कि रेशम बनाने का जो तकनीक का आविष्कार हुआ वो सबसे पहले कहाँ हुआ? तो वो चीन में हुआ था। फिर है कुषाण काल के दौरान विकसित मूर्तिकला की गांधार शैली किसका मिश्रण है? तो भाई भारत में तो जो हिंद यूनानी जो शासक आए थे तो उनका उन्होंने ये गांधार शैली को भारत में लाए थे। तो भारत ग्रीक यानी कि भारत और यूनानी शैली का मिश्रण इसको कह, कहते हैं, ठीक है, गांधार शैली को। फिर इसमें आगे क्वेश्चन है, तक्षशिला के प्रसिद्ध होने का कारण क्या था? तो ये भी प्रसिद्ध होने के कारण भी गांधार कला था, ठीक है, वहाँ पे क्योंकि गांधार कला से जो नक्काशियाँ की गई हैं, ठीक है, इसलिए तक्षशिला प्रसिद्ध है। फिर है किस संग्रहालय संग्रहालय में कुषाणकालीन मूर्तियों का संग्रह अधिक मात्रा में है? तो ये मथुरा संग्रहालय में है, ठीक है, जो कुषाणकालीन मूर्तियों का संग्रह है यहाँ पर, ठीक है, मथुरा संग्रहालय में।
फिर अब भारत में किसने सोने के सर्वाधिक शुद्ध सिक्के चलाए? तो कुषाण ने चलाए थे। सबसे पहले चलाए थे हिंद यूनानी ने। अगर क्वेश्चन आएगा कि भारत में सबसे पहले किसने सोने के सिक्के जारी किए, तो हिंद यूनानियों ने किए थे, ठीक है, जो यवन शासक थे हिंद यूनानी। और सबसे अधिक किसने चलाए थे, सर्वाधिक पूछा जाए तो कुषाण, कुषाणों ने चलाए थे, ठीक है, कुषाण शासकों ने चलाए थे, ये ध्यान रखना है। फिर है प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक कौन था? तो खारवेल था, ठीक है, कौन था? खारवेल। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुषाण काल में सबसे अधिक विकास किस क्षेत्र में हुआ था? तो वास्तुकला में हुआ था, ठीक है, सबसे अधिक विकास वास्तुकला के क्षेत्र में हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है, कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? तो हाथी गुफा, हाथी गुफा जो है वो कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है। फिर अब बुद्ध की खड़ी प्रतिमा किस काल में बनाई गई थी? तो कुषाण काल में ही बनाई गई थी सर्वप्रथम जो बुद्ध की खड़ी प्रतिमा होती है, ठीक है। फिर कौन सा शासक कनिष्क के बौद्ध होने के लिए उत्तरदायी था? तो अश्वघोष, ठीक है, जिसने जिसके कारण कि कनिष्क ने बौद्ध धर्म को अपनाया था, तो अश्वघोष उत्तरदायी कह सकते हैं, ठीक है, अश्वघोष उत्तरदायी था कनिष्क को बौद्ध होने का, कनिष्क को बौद्ध धर्म को अनुयायी बनने के लिए, ठीक है। फिर है इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो पेन चाओ जो ची, चीनी जनरल था उसने कनिष्क को हराया था। फिर है किस कुषाण शासक ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी? तो कुषाण, अगर कुछ शासन पूछा जाए किसका शासन में हुआ था सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राओं का प्रचलन, तो कुषाण शासक में, ठीक है। और किसने चलाई थी? तो कडफिसेस द्वितीय ने, कडफिसेस द्वितीय ने चलाई थी, जो कि कुषाण वंश का आ, से संबंध रखता था। फिर इसमें नेक्स्ट आएगा, रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर किस वंश के शासक ने केसर यानी कि सीजर की उपाधि ग्रहण की थी? ठीक है, रोमन साम्राज्य के अनुसरण पर कुषाण ने जो कि सीजर की उपाधि ग्रहण की थी या केसर की उपाधि ग्रहण की थी, ठीक है। हिंदी में केसर कहते हैं और इंग्लिश में सीजर कहा जाता है इस उपाधि को, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। वीडियो के नई नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।